हेलो, मैं Raipur health clinic Tatyapara chauck Chhattisgarh से डायरेक्टर जीपी सिंह। सेक्स समस्याओं में शीघ्र पतन नंबर वन पर आता है और इरेक्टाइल प्रॉब्लम दोनों अक्सर साथ साथ होते हैं, यानी लिंग में तनाव की कमी और वीर्य का जल्दी से गिर जाना। ये लगभग मैं सत्तर परसेंट लोगों में देखता हूँ साथ साथ होता है। पेशेंट आकर के बोलता है, सर मैं संसर्ग के लिए जाता हूँ, लिंग में पर्याप्त तनाव आता नहीं है और मैं कोशिश करता हूँ दस सेकेंड, पाँच सेकेंड, पंद्रह सेकेंड या बिफोर प्ले में चार छः दस स्ट्रोक में ही हमारा सीमेंट डिस्चार्ज हो जाता है, क्या करें? देखिए, शीघ्रपतन और इरेक्टाइल प्रॉब्लम के बहुत से कारण हो सकते हैं। सेक्स का मतलब यही होता है कि भाई एक दूसरे को देखें, सोचें, समझें, हमें फिजिकल सपोर्ट मिले, संतुष्ट करें, सेटिस्फाई करें, उसे हम कंप्लीट स्त्री और पुरुष कहेंगे। तो सेक्स टाइम क्या हो सकता है? सेक्स टाइम का मतलब जैसे मेल संसर्ग के लिए जाता है और one stroke, two stroke, three stroke, just fifteen, पंद्रह, बीस स्ट्रोक के आसपास सामने वाले को सेक्स का एहसास होता है। उसके बाद दो, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, सात सौ स्ट्रोक, यानी आठ दस मिनट से लेकर के पंद्रह सोलह मिनट तक की टाइम को हम रखते हैं तो समझ लीजिए हमारा पार्टनर संतुष्ट होता है, सेटिस्फाई होता है, अदरवाइज नो। तो इरेक्टाइल प्रॉब्लम और शीघ्र पतन के क्या कारण हो सकते हैं? हार्मोनल, सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन दस ग्यारह बरस के बाद लड़कों के अंदर रिलीज होता है, जो पुरुष के गुणों का निर्धारण करता है, लिंग, अंडकोश, शुक्राणु, दाढ़ी, मूछ, पौरुष शक्ति। यह हार्मोन्स फर्स्ट क्लास का बनेगा तो हर चीज़ फर्स्ट क्लास की होगी, कम बनेगा तो कम, और एकदम नहीं बनेगा तो एकदम सेक्स में हमें इंटरेस्ट नहीं आएगा। दूसरा, ओवर मास्टरबेशन, ज़रूरत से ज़्यादा हम मास्टरबेशन आदि ज्वाइन कर लेते हैं तो भी हमारी मसल्स वीकनेस आ जाती है। इसके अलावा नशा, ड्रग्स, शराब, बीड़ी, सिगरेट, इससे बहुत ज़्यादा शारीरिक कमजोरी हो जाती है। इसके अलावा मोटापा, कोलेस्ट्रॉल, व्यायाम का अभाव, मसल्स वीकनेस या स्किन की सेंसिटिविटी, पेनिस के लिंग के सामने वाला जो भाग होता है ग्लांस, सिस्ट नमून जिसको कहते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती है तो भी इस तरह की समस्या हो जाती है। तो क्या एक दिन में ठीक किया जा सकता है या चार से छः घंटे के अंदर किया जा सकता है? मैं कहूँगा शत प्रतिशत किया जा सकता है। इसके लिए रायपुर या रायपुर के आसपास रहते हैं तो आकर के मिल सकते हैं। मैं आपको बताया था कि एक आज फार्मूला, विशेष फार्मूला बताऊंगा जिसको आप अपनाते हैं तो बहुत अच्छा रिस्पांस होगा। तो उस फार्मूले को नोट कर सकते हैं।
अश्वगंधा चूर्ण 60 ग्राम, श्वेत मुसली चूर्ण 60 ग्राम, शतावरी चूर्ण 60 ग्राम, ये तीनों मिला करके अलग रख लीजिए। इसके अलावा शिलाजीत 12 ग्राम, सिद्ध मकर ध्वज 4 ग्राम, मदन मंजरी बटी लगभग 800 मिलीग्राम एमजी, स्वर्ण भस्म 500 मिलीग्राम, ये चारों चीज़ें अलग खरल में खूब कूट पीस करके मिलाकर रख लीजिए और पहले अश्वगंधा, शतावर, श्वेत मुसली जो पाउडर है उसमें इसको मिला लीजिए अच्छी तरीके से। मिलाने के बाद सुबह एक्सरसाइज करें, प्राणायाम करें, योग करें। उसके आधे घंटे 40-50 मिनट के बाद इस जो पाउडर तैयार किया किए हैं ढाई से तीन ग्राम, ढाई से तीन ग्राम एक ग्लास मिश्री युक्त दूध से ले लिया करें और एक घंटे तक कुछ खाएं पिए नहीं। अगर शुगर प्रॉब्लम है तो मिश्री को अवॉइड करें। देखिए आपको बहुत अच्छा रिस्पांस मिलेगा। और नहीं मिलता है तो आप Raipur health clinic Tatyapara chauck Chhattisgarh से सुबह 10 बजे से शाम 7 बजे तक मिल सकते हैं। रायपुर या रायपुर के आसपास रहते हैं तो डायरेक्ट मिलना ज़्यादा अच्छा रहता है, नहीं तो आप डायरेक्ट फ़ोन से सलाह लेकर के अपनी दवाएं आप डाक के द्वारा मंगवा सकते हैं। थैंक यू, नमस्कार।